हेलो दोस्तों मैं गौतम ठागूर अपने यूटीब चैनल आर्ट विद गौतम में आप सभी का स्वागत करता हूँ और इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि हार्ट का डाइग्राम इजी स्टेप्स में कैसे बनाया जाए अगर आपने मेरे यूटीब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करते वक्त एक बात का ध्याम रखें कि बैल आइकन को जरूर प्लिक करें जिससे कि आपके पास मेरे न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आए तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं यहाँ पर मैं एक जैसा शेप बना रहा हूँ और ऐसलिए क्योंकि जो डाइग्राम मैं अभी बनाने वाला हूँ वो मैं ज्यादतर जो main parts है हमारे heart diagram के वो ज्यादतर इसी के अंदर बनाऊंगा ऐसलिए क्योंकि जो diagram है हमारा वो out of shape ना लगे इसके लिए मैंने clutch pencil का use क्या है क्योंकि clutch pencil क्या है कि बहुत sharp चलती है और हमें diagram में sharp ही lines की जरूरत पड़ती है इसे चार हिस्सों में divide करने के बाद अब मैं इसमें heart shapes बना रहा हूँ जैसा कि आप देखी रहे होंगे और ऐसा इसलिए क्योंकि जो ventricles होते हैं वो heart के shape में होते हैं और इससे हमें ventricles बनाने में आसानी होगी अक्सर क्या होता है कि diagram बनाते बनाते हम shape का ध्यान बूल जाते हैं और हमारा diagram आडा तिर्चा बन जाता है इसलिए ये सब रोकने के लिए हमें एक roughly structure बनाना बहुत जरूरी होता है अब हमारा diagram शुरू हो चुका है जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं ventricle बनाने के लिए septum बना रहा हूँ septum क्या होता है एक wall होती है heart में जो कि ventricles को divide करती है इसे बनाने के लिए मैं ज्यादा कुछ नहीं करूँगा जो मैंने पहले heart बनाया था उसी के इर्दगिर्दबस आप आउटलाइन कर रहा हूँ और जैसा कि आप देख रहे होंगे कि मैंने जहां पर heart की दोनों line आके मिल रही है वहाँ पर मैंने थोड़ा सा gap रखा है वो इसलिए क्योंकि वहाँ पर valve होते हैं वहीं से atria का blood ventricle की तरफ flow होकर आता है और same मैंने वैसे ही valve उपर की तरफ बनाया है वहाँ पर क्योंकि वहीं से ventricle का blood pulmonary artery में जाएगा अब जब हमारा diagram लगभग नीचे का area complete हो चुका है तो हम जो extra lines हैं जो हमने पहले खीची थी diagram को easy करने के लिए उन्हें हम erase कर देंगे ताकि हमारा diagram है वो clean दिखे जैसा कि हमने पहले ही बात की थी कि atrium या atria से blood आता है ventricle की और ventricle से pulmonary artery तो pulmonary artery बनाने के लिए हमें एक line खीचनी है जो कि right की तरफ जुकी होगी और उसको दूसरी line से underline करना है जो की नीचे से ही आ रही है और उसी के parallel हमें दूसरी line बनानी है दो line बनानी है जिनने हमें divide करना है जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर divide की है यह lines दूसरी artery में उपर की तरफ भी हमें इन्हें divide करना होगा और अब जो हम extra lines है उन्हें erase कर देंगे left atrium से blood होकर left ventricle में जाता है और उसके बाद वो aorta में चला जाता है तो aorta बनाने के लिए हम left side में थोड़ा सा तिर्ची line बनाएंगे जिसे हम दूसरी line से underline करेंगे और उसी के parallel हम दो line और बनाएंगे मैंने इसे left atrium और left ventricle इसलिए कहा क्योंकि यह diagram का left side है तो इसमें confusion वाली कोई बात नहीं है अब मैं जो extra lines है उन्हें erase कर रहा हूँ और erase करने के बाद मैं atrium बनाना सुरू करूंगा जैसा कि आप अभी देखेंगे atrium बनाने के लिए मैंने कोई definite shape नहीं बनाया पहले से जैसा मैंने वेंट्रिकल्स में बनाया था क्योंकि वेंट्रिकल्स का shape थोड़ा सा difficult था बट एट्रिया का उतना नहीं है तो हम एट्रिया को simple वैसे बनाएंगे जैसे हमने pulmonary artery और aorta को बनाया था तो ध्यान रखें जो हमने पहले circle बनाया था और कुछ lines कींची थी अपने अंदाजे के लिए कि हमारा diagram कितना बनेगा कहां बनेगा और कुछ diagram आड़ा तिरचा न बने उन लाइन्स को आप थोड़ा light बनाएं जिससे कि आपको diagram बनाते समय confusion ना हो और बाद में erase करने में problem ना आए अब हम दूसरा atrium बना रहे है ठेक उसी तरह जैसे हमने पहला atrium बनाया था ये बहुत easy है आपको देखी रहा होगा कि ये मतलब मैं कितने simple तरीके से इसे बना रहा हूँ और ये और भी easy हो जाता है अगर हमें पूरा function heart का पता हो heart क्या function करता है इसके काम क्या है तो हमें उसका diagram बनाना और easy हो जाता है वैसे तो अगर हमें किसी चीज की जानकारी हो तो उसी उस चीज के उपर काम करना easy हो जाता है यह तो एक fact है कि अगर हमें किसी चीज की जानकारी है तो हमें उस चीज पर काम करने में मज़ा भी आएगा और उस चीज पर काम करना easy भी हो जाएगा अब मैं pulmonary artery को ही continue करते हुए आगे बढ़ा रहा हूं जैसा कि हमारी book में दिया है NCRT में diagram उसी तरह जैसे अब हमारा diagram लगभग complete हो चुका है heart का diagram तो हम इसमें थोड़ा सा जो finishing अगर हमें कहीं कमी लग रहे है कि कहीं line और आगे बढ़नी है या कम होनी है तो अब हम उसमें finishing दे सकते हैं और वह और अच्छा लगेगा अगर हम किसी चीज में finishing दें लास्ट में उसमें कुछ कमी रह गई उसे सुधा रहे हैं तो वह चीज और अच्छी लगने लग जाती है उसी तरह में अब हार्ट में finishing दे रहा हूं डाइग्राम में वैसे तो अभी इसमें कुछ ज्यादा कमिया है नहीं पर फिर भी अगर आपको कहीं दिखे तो आप last में उसमें उसे ठीक कर सकते हैं अब हमारा डाइग्राम लगभग complete हो चुका है लेकिन अब मैं इसमें arrows के through blood का flow बता रहा हूं ये बताना बहुत important है इसके बिना हमारा डाइग्राम अधूरा है इसी से पता लगता है कि blood का flow किस तरफ है heart में तो जैसा कि आप देख रहे हैं अभी blood atrium से ventricle की और flow होता दिख रहा है उसके बाद ये pulmonary artery में जाएगा और उसी तरह हम पूरे heart में इसे इसका flow बताएंगे ये बहुत important point है heart diagram में और end में हमारा diagram label होने के बाद कुछ इस तरह नजर आ रहा है आप देख सकते हैं ये पहले से काफी अच्छा नजर आ रहा है और diagram को label करना बहुत important होता है क्योंकि इसके बिना हमें पता नहीं लगता कि कौन सा part कहां पर है तो ये एक बहुत important point है